हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब channel Hamari Bagiya. दोस्तों, आज फिर से मैं एक नए छत पर आ गया हूं और नया नहीं बल्कि ये छत पुराना है। पहले भी एक वीडियो मैं इस छत का ला चुका हूं, लेकिन काफ़ी सारे चेंजेस इस बीच में इस छत पर आया है। तो चलिए, जिनका ये छत है, जिन्होंने इस बगिया को सजाया है, उनसे मिलते हैं और आगे की बातचीत उन्हीं से ही करते हैं। तो दोस्तों, जिनके घर में आज हम आए हुए हैं, सर मैम दोनों ही हमारे सामने हैं। बहुत बहुत स्वागत है आप दोनों का Hamari Bagiya यूट्यूब channel में।
आपको भी स्वागत है हमारे घर आने में।
और सर, आपको तो पहली बार मिले हैं, दीदी के साथ एक बार एक वीडियो और भी हमने बनाया था, तो आज इत्तेफाक से आप घर में मुझे मिल गए। तो कैसा लगता है gardening आपको?
Garden अच्छा लगता है खाली टाइम में। इधर उधर दिमाग ना लगाए कि इसी में लगे रहे अच्छा लगता है। इससे वातावरण भी अच्छा रहता है और घर सुंदर और अच्छा अरे कुल मिला के अच्छा ही लगता है हर चीज़।
तो तो थोड़ा बहुत टाइम आपको मिल पाता है इनके साथ थोड़ा हेल्प करने का?
हाँ, संडे का टाइम हेल्प मिल पाता है, इस टाइम छुट्टी भी रहता है।
और बाकी दिनों में ड्यूटी वगैरह रहती है आपकी?
हाँ, बाकी ड्यूटी रहती है रेगुलर। उसके जैसे ही टाइम मिलता है इसी में अच्छा लगता है।
तो कभी ऐसा हुआ है कि दोनों कहीं पर किसी nursery में गए, पौधे वगैरह साथ में लेकर के आए हो?
हाँ, गए थे, जानकारी लिया, फिर धीरे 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 इसमें लगे रहे तो दिन ब दिन अच्छा और अच्छा होने लगा।
तो इससे पहले कि थोड़ी सी बातचीत और करें, थोड़ा सा आपका परिचय जानना चाहेंगे, आपका नाम और कहाँ पर रहते हैं?
मेरा नाम है दीपक कुमार मंडल, गाँव चंदन नगर, पोस्ट दिनेशपुर, तहसील गदरपुर।
ठीक, तो पूरा एड्रेस आपने अपना बता दिया। और दीदी, अब आपसे थोड़ी सी बातचीत करते हैं। आपका तो एक वीडियो इससे पहले भी बना चुके हैं और इस बार देखा है काफ़ी अच्छे से आपने सजाया है अपने पौधों में, और भी ज़्यादा जो है किया है बहुत सारा काम। तो कुछ नए पौधे भी लगाए हैं क्या?
हाँ, इस बार दो चार पौधे नया लगाए हैं।
और कटिंग से लगा रही है मेरे ख्याल से अधिकतर?
हाँ, कटिंग से ही लगाते हैं ज़्यादा।
और nursery वगैरह जाना होता है इस बीच में, जाना हुआ कभी?
नहीं, इस बीच में कभी nursery नहीं गए हम।
और अभी तो बारिश का सीज़न चल रहा है, तो अभी तो कटिंग लगाने का बहुत अच्छा समय है।
हाँ। हाँ, अभी थोड़ा अभी शुरू किया है। अभी बारिश के टाइम है, अब पहले तो पानी नहीं था, पानी का बहुत प्रॉब्लम था।
तो पौधों को देख देख रेख करने में परेशानी हो गई। अब बारिश का मौसम है, पानी भी आ गया है, नल पे बिल्कुल पानी नहीं था।
होता है थोड़ा जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है जून के महीने में और ख़ास तौर से हमारे यहाँ पर भी जो है पानी की काफ़ी समस्या है तो उस समय थोड़ी तकलीफ़ ज़रूर हुई होगी, लेकिन अब मेरे ख्याल से पानी वगैरह ज़्यादा डालना नहीं होता है।
हाँ थोड़ा तो लग उसमें उसमें हाँ अब नहीं चाहिए पानी का, अब देख रेख करना है खाली बस।
अब लगभग बारिश हो ही रही है। दोस्तों सोच रहे होंगे कि वीडियो जो है garden का है और मैं यहाँ पर वीडियो क्यों कर रहा हूँ, अंदर जो कि garden का सीन नहीं है तो garden में जाकर के ज़रूर करता, लेकिन बाहर जो है माइक की आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है तो वीडियो को मुझे अलग शूट करना पड़ा और दीदी से, भैया से अलग से बातचीत करनी पड़ रही है ताकि कॉपीराइट का कोई इशू ना आए। तो अभी बाकी की बातचीत चलिए garden को देखते हुए ही इनसे करते हैं। तो दोस्तों ये जो है दीदी का garden है और देख पा रहे होंगे कि पूरी तरह से चारों ओर से बहुत सारे पेड़ पौधे इन्होंने लगा रखे हैं। तो दीदी ये जितने भी गमले वगैरह यहाँ दिखाई दे रहे हैं तो मुझे लगता नहीं है कि आपने जो है ख़रीदा होगा इनको।
नहीं, ख़रीदा नहीं है कोई भी, ये सब हमने बनाया है।
जो सीमेंट के हैं वो खुद ही बनाए हैं।
हाँ सीमेंट के सब हमने बनाए हैं, मेरे साथ दिए हैं मेरे छोटे बेटे ने।
अच्छा, छोटा बेटा वो भी हेल्प करते हैं।
हाँ।
और यहाँ तो बहुत सुंदर हो गया है पोर्चुलिका का ये प्लांट। तो कितने कलर इसमें हैं?
इसमें अभी यहाँ पर तो है चार पांच कलर के, इसमें दो कलर है।
इसमें मुझे सफ़ेद और रेड तो नज़र आ रहा है, और भी नज़र आ रहे हैं मुझे।
तो तीन कलर है। हाँ हाँ एक पिंक भी है।
पिंक भी है, मतलब तीन चार तरह के कलर इसी में आपने डाल दिए थे।
हाँ। हाँ।
और कब लगाया था ये?
ये अभी दो महीने हो गए हैं इसको लगाया, दो कटिंग से लगाया।
कटिंग से ही लगाया था। ठीक ठीक।
ये तो कटिंग से लगता है, बीज में भी होता है, बहुत सारा होता है।
और जो एरिका पाम है वो भी काफ़ी हरे भरे इस समय हो गए हैं आपके।
हाँ अभी बारिश हुआ है तो अब सही हो गया।
ऐसे भी जो है आपका प्लांट थोड़ा सा जो एरिका पाम है वो छाए में रखना होता है, तब हरा भरा रहता है।
बारिश।
तो जून की पूरी गर्मी पड़ी थी उसमें, तो इस वजह से थोड़ा ख़राब हुआ था, लेकिन अब ठीक है इसकी हालत।
हाँ। हाँ अभी ठीक है। अब जगह नहीं है ना रखने का, ना नीचे है और ऊपर है तो धूप है।
धूप है तो मतलब पौधों का शौक़ है और मजबूरी में तो है रखना ही पड़ा।
हाँ रखना पड़ा।
तो अब तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि अब बारिश के बाद सीधे सर्दियाँ आएंगी तो ऊपर आराम से इसको रखा जा सकता है।
नहीं अभी हाँ अब सही है। अब तो ये हरा हो जाएगा पूरा कलर, इतना सुंदर लगेगा दिखने में।
बिल्कुल। और ये जो सदाबहार के पौधे हैं ये सब घर में अपने आप उगे थे या कहीं से लाए थे?
ये हाँ एक पौधे लाए थे।
कहीं से किसी के घर से छोटा सा लेके आए, वो लगाया, बड़ा हो गया।
ठीक ठीक।
अब तो बहुत सारा पौधे होते हैं इसमें, हम तो उखड़ के फेंक देते हैं बहुत।
मतलब इनके बीज होकर के बीज गिरते रहते हैं और पौधे देसी वाले में होते रहते हैं।
बीज हाँ हाँ बीज हाँ। अगर हम उसके बीज निकाल देते हैं तो उतना टाइम नहीं होता है ना निकालने का।
ठीक ठीक।
तब ये इतना पौधे उसके बीज से नहीं बनते।
और ये फाइकस लगा हुआ है इस गमले में। तो ये ये भी सीमेंट का ही pot है और नीचे से हाइट जो है इसकी कम है pot की।
हाँ ये सीमेंट का है सब। हाँ इसमें थोड़ा कम है। ये पहले बनाया था ना तो अब पहले शुरू शुरू में जब बनाया तो उतना पता नहीं चला था कि किसमें क्या है अच्छा रहेगा तो लगा दी।
ऐसे भी जो नहीं, बिल्कुल पौधे जो है ना, जो भी अलग अलग तरह के साइज़ के गमले होते हैं उस हिसाब से अगर पौधे लगाए जाए तो अच्छा भी लगता है। जैसे आपने वो दोनों का जो सिलेक्शन है बहुत अच्छा सिलेक्शन किया है और ये गमला जो है काफ़ी बड़ा बनाया आपने। तो ये जो गुड़हल आपने लगाया तो ये कटिंग से लगाया था या पौधे खरीदे थे?
ये कटिंग से लगाया।
और कितने पहले लगाया था, कितने साल हुए होंगे?
अभी ये दो साल दो साल हो गए।
दो साल की ग्रोथ है।
पिछले साल के पौधे हैं, अब फूल उग रहे हैं।
तो कटिंग जब आपने इनका लगाया था डायरेक्ट इसी pot में लगाया था या छोटे pot में था पहले?
छोटे में था तो ज़्यादा बड़ा हो गया, छोटे में उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आ रहा ना, उसके हरा भरा नहीं हो रहा है, फूल भी कम आ रहे, तो अब बड़े में लगाया, अब इसका वो थोड़ा सही हो गया।
ठीक है, थोड़ा सा सही हो गया। जो खाद वगैरह है, मिट्टी है, वो ज़्यादा आ पाती है उसमें और बार बार खाद वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं होती।
हाँ। हाँ। हाँ।
आपका जो ये वाला पौधा है कनेर का, काफ़ी सुंदर लग रहा है, पीला वाला।
हाँ।
तो ये पौधा लगाया था आपने?
हाँ इसका छोटा सा पौधा लेके आए थे, रास्ते में आते जाते मिल जाता है।
बिल्कुल, ये सड़क के किनारे अक्सर हमें दिखाई देता है और मेन रोड में जहाँ डिवाइडर होती है हाईवे पर, तो वहाँ भी कनेर के पौधे अक्सर हमें दिखाई दे जाते हैं।
हाँ कहीं पर भी हाँ। हाँ ये हाँ तो छोटा सा पौधा लेके लगाया था।
और मेरे ख्याल से बहुत जल्दी इसमें फूल भी आ जाते होंगे।
हाँ फूल आ गया।
सदाबहार तो जहाँ तहाँ हर जगह टब में मैं देख रहा हूँ और बहुत अच्छे फूल भी इसमें हो रहे हैं। किसी तरह के कोई केयर की ज़रूरत पड़ती है इसमें? सदाबहार में
नहीं, थोड़ा पानी डालो बस।
खाली पानी ही डालते हैं इसमें।
पानी ही डालते इसमें, खाद वगैरह तो इसमें नहीं डालते, डाल अगर डालते तो शायद और थोड़ा अच्छा होता।
और ठीक, और यहाँ भी काफ़ी सुंदर लग रहा है। तो यहाँ भी सब यही सब है आपका।
अब इसमें हाँ ये फूल अभी आएगा।
ये जो है चमेली का फूल है, चमेली मोगरा जो है उसके फूल हैं।
हाँ चमेली हाँ।
ये गुड़हल भी काफ़ी अच्छा खिल रहा है।
ये धूप
इसमें तो मेरे ख्याल से अधिकतर समय फूल रहते होंगे इस गुड़हल में।
हाँ हाँ ये सब टाइम रहता है फूल ज़्यादा खिलता है आज थोड़ा कम खिला है।
तो इस बार इसकी प्रूनिंग वगैरह अभी नहीं किया होगा, कटाई छटाई जो करना होता है।
ना कुछ नहीं किया।
तो कटाई छटाई गुड़हल में अधिकतर कब करते हैं, किस महीने में?
ये ठंड के मौसम में करते हैं उस समय थोड़ा कम हो जाता है।
जैसे बारिश ख़त्म होते होते जैसे फूल थोड़ा कम हो जाएगा उस समय कर देते हैं, ताकि जैसे ही ठंड फिर से ख़त्म होने लगे तो दोबारा से फूल आ जाए।
हाँ हाँ उसी समय करते हैं। हम्म। हाँ उसी समय करते हैं।
तो कटिंग करने का या छटाई वगैरह करने का कुछ फ़ायदा वगैरह होता है पौधों में?
हाँ उसमें कटिंग करो तो जो बाकी जो एक टहनी रहते हैं उसमें थोड़ा बढ़ोतरी आ जाती है।
हम्म। मतलब एक जगह से कटिंग करो तो उसके नीचे किनारे किनारे से बहुत सारे जो ब्रांचेज है वो निकल आते हैं।
हाँ हाँ। वो हाँ वो आ जाते हैं।
बहुत बढ़िया। और ये जो एक कीड़ा है इसकी समस्या रहती है हर घर में, और ख़ास तौर से गुड़हल के पंखुड़ियों को ये खाते रहते हैं। तो दीदी इसके लिए आपने कोई उपाय वगैरह किया है क्या?
नहीं अब कुछ नहीं किया।
अगर इमिडाक्लोप्रिड जो रासायनिक पेस्टिसाइड है हम पौधे वगैरह में कीड़े मकोड़ों के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो उसका पाँच एम एल एक लीटर पानी में घोल करके रख दे छोटे से बॉटल में, तो ये कीड़े जब भी दिखाई देते हैं उसके ऊपर थोड़ा सा कीड़े के ऊपर स्प्रे कर देते हैं, तो फिर बहुत जल्दी ये कीड़े ख़त्म हो जाते हैं। और दो चार दिन ऐसा करेंगे, बॉटल में घोल करके आपका रखा हुआ रहेगा, तो काफ़ी जल्दी इन कीड़ों से छुटकारा मिल सकता है। यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहा है बैगन वगैरह भी आपने लगा रखा है, तो हाल ही में लगाया है ये?
ठीक। हाँ अभी अभी लगाए एक हफ़्ता हुआ है।
ठीक। इससे पहले भी कभी सब्जी वगैरह लगाया था आपने ऊपर?
ज़्यादा दिन नहीं हुआ। हाँ बैंगन लगाया टमाटर लगाया। टमाटर तो बहुत होता है उसमें पत्ते नहीं दिखते इतने टमाटर हो जाते उसमें। अब नहीं लगाया अब दो बैंगन के पौधे लगा दिए।
तो टमाटर वगैरह कब गर्मियों में लगाए थे?
हाँ ये गर्मी में लगाए। पिछले सब सर्दी में भी था इस बार नहीं लगाया।
और ये ये जो फूल है यूफोरबिया मिली, काफ़ी फूल आ रहे हैं, तो इसमें क्या साल भर ऐसे फूल रहते हैं लगभग?
हाँ ये ज़्यादा टाइम रहता है। एक बार फूल आ गए तो बहुत दिन से फूल उग रहे हैं।
मुझे लगता है एक फूल डेढ़ दो महीने तक आराम से टिक जाता है पौधों में, उससे ज़्यादा ही रहता है।
उससे ज़्यादा रहता है। हाँ।
तो ये जो पौधे हैं ये एक ही है आपके पास क्या?
अभी दो तीन लगाया है।
तो इसी कलर का ही,
हाँ इसी एक ही कलर का है कोई और
इसी के ब्रांच से लगाया था क्या कटिंग करके उन पौधों को?
ये हाँ इसी इसी में से लगाया।
जैसे ये एक मुझे दिखाई दे रहा है, तो इसी का ही कटिंग है।
हाँ। हाँ।
ठीक ठीक। अच्छा दीदी, यहाँ पर जितने भी गमले वगैरह हैं तो इसकी जो मिट्टी है वो कैसे तैयार करते हैं, क्या क्या मिलाते हैं?
इसमें थोड़ा गोबर का खाद मिलाते हैं मिट्टी में थोड़ा मिट्टी मिलाते हैं और थोड़ा उसमें रेत मिलाते हैं।
अच्छा, मैं मेनली इन तीनों का मिक्सचर रहता है।
हाँ।
और कभी जो केचुए की खाद या वर्मी कंपोस्ट जो कहते हैं तो वो सब भी कभी मिलाया है आपने?
वो बहुत दिन बाद कभी कभी मिलाते हैं।
कभी कभार मतलब डाल दिया ऊपर से, ये चीज़ करते हैं।
हाँ कभी कभार। हाँ उससे ज़्यादा नहीं लगाते, उसमें डालते नहीं, कम डालते हैं।
और इसके अलावा जो सब्जियों के छिलके वगैरह हैं तो उसका भी आपने इस तरह का खाद बनाया है सूखा वाला?
हाँ पहले तो सूखा वाला बनाते थे। भैया ने जब बताया उसके बाद उसको फिर रखते हैं, भिगो के फिर उसका पानी डालते हैं।
मतलब वो आप जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है उसका ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ।
ये वाला पौधा काफ़ी अच्छा लग रहा है, कैक्टस की ये वैरायटी। तो ये कहीं नर्सरी से लाए थे क्या?
नहीं को nursery से नहीं लाए, कहीं गाँव में किसी के घर से लेके आए, उनके घर में बहुत ज़्यादा हो गया है।
तो ये मतलब कटिंग ही ले आए थे वहाँ से?
हाँ कटिंग लेके आए।
ये लगभग कितना पहले आपने लगाया था?
अभी दो हफ्ता हुआ है, ज़्यादा दिन नहीं हुआ।
अच्छा, दो हफ्ते में ही मतलब पौधे इतने अच्छे इसका शेप हो गया, पत्ते वगैरह बिल्कुल नहीं मुरझाए।
हाँ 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 दो हफ्ते से थोड़ा ज़्यादा हो गया, महीने भर का होगा।
ये पत्ते थे उस समय इसमें जो अभी पत्ते नजर आए?
नहीं छोटा छोटा दो चार पत्ते थे, अब इसमें ज़्यादा आ गए।
अब ज़्यादा आ गया है।
हाँ आ, आना शुरू हुआ था।
आपने गुड़हल काफ़ी ज़्यादा लगा रखा है और ये प्लास्टिक की कोई बाल्टी वगैरह नज़र आ रही है, बाल्टी में ही आपने लगाया है।
हाँ। बाल्टी में भी लगा दिया, उसमें थोड़ा माटी मिट्टी ज़्यादा होता है तो इसमें पौधा अच्छा रहता है।
ठीक ठीक। और ये क्या बेल है?
हाँ बेल के पौधे हैं।
तो ये पूजा वगैरह के पर्पज़ से लगाया क्या आप बेल का पौधा?
हाँ ये हाँ ज़्यादा पूजा कर मतलब पूजा में ज़्यादा लगता है ना सुबह सुबह
ठीक ठीक। और
तो इसलिए लगा दिया ये।
अपराजिता का काफ़ी अच्छा लग रहा है ये डबल पेटल वाला,
हाँ।
बहुत सुंदर सुंदर फूल इस समय खिल रहे हैं।
अभी सुंदर आ रहे हैं अभी।
और गर्मियों में थे इसमें फूल,
गर्मी में बिल्कुल नहीं थे, ये सूख भी गए थे पत्ता, पानी की कमी से एकदम हो गए थे।
पानी की कमी की वजह से।
अब दो चार दिन फूल आने लगे हैं।
और सर्दियों में क्या करते हैं, इसके भी कटाई छटाई कर देते हैं थोड़ा पौधे में?
हाँ कटाई कर देते, इसका सटाई किया था तो फिर हाँ फिर पत्ते उत्ते आ गए थे, टहनी भी आए, उसके बाद पानी ख़त्म हो गया, फिर इसके पत्ते <laughs> सारे गिर गए थे, छोटा छोटा हो गया।
अच्छा, बीच में किया था आपने।
अब बारिश हुआ दो चार दिन पहले,
और अभी भी जो है कटाई छटाई कोई करना चाहे, अगर बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं अगर किसी के पौधे, तो वो लोग कटाई छटाई कर सकते हैं, क्योंकि जितने नए ब्रांचेज होंगे तो फूल भी उतनी जल्दी उसमें फिर आने लगते हैं।
अभी सही, अभी
और गमले में है तो कटाई छटाई करके रखना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि गमले में अगर हम पौधे को बहुत ज़्यादा बढ़ने देंगे तो पौधे में सारी एनर्जी फिर चली जाती है और फिर फूलों को कम मिल पाता है। ये भी सब गुड़हल है आपके कटिंग से ही तैयार किए हुए।
हाँ कटिंग से है सब।
बहुत सुंदर फूल आ रहे हैं इसमें, जैसे डबल में आ रहे हैं इसमें। अच्छा दीदी, इसके अलावा भी बहुत सारे पौधे मैं वेस्ट मटेरियल में भी देख रहा हूँ और ये एक पौधा काफ़ी सुंदर लग रहा है, मदर ऑफ थाउजेंड इसका नाम है। तो ये कितने पहले आपने लगाया था?
ये एक साल हो गया।
एक साल हो गया,
हाँ एक साल हो गया। दो लगाया था, एक तो उसी सड़ वो क्या है, गिर गए, हवा में टूट गए।
बड़ा होकर के। और ये पौधे होते रहते हैं नीचे, उसके पत्ते के किनारे से बहुत पौधे निकलते रहते हैं।
हाँ इसके बहुत सारे कहीं पर भी उग जाता है।
और थर्माकोल का भी छोटे-छोटे बॉक्स में देख रहा हूँ आपने यूज़ कर रखा है।
हाँ अभी अभी लगाया है फ़िलहाल।
ठीक ठीक। तो ये बॉक्स वगैरह तो मैंने पैथोलॉजी में देखा है, उनके पास होता है,
हाँ ये पैथोलॉजी का ही है, वहीं से वहीं से लेके आए।
वहीं से लाए थे। ठीक ठीक। और इसमें पोर्चुले का आपने लगा दिया है, क्योंकि जगह कम रहती है थोड़ी, तो इस तरह के पौधे काफ़ी अच्छे चलते हैं।
हाँ तभी उसमें लगाया छोटा छोटा।
सिंगोनियम भी आपने लगा दिया, ये कोई चॉकलेट का डिब्बा होगा तो उसी के अंदर लगाया।
हाँ उसी डिब्बे में लगाया।
बहुत सुंदर। देखिए कितने सुंदर जो थर्माकोल के डिब्बे हैं जिनको फेंक देते हैं, जला देते हैं, तो उन सब में पोर्चुलेका आपने लगा रखा है। और ये पौधे निकालने की भी ज़रूरत नहीं है, सर्दियों में भी ऐसे रहेंगे और गर्मियों में जैसी थोड़ी सी गर्मी आती है तो दोबारा से अपने आप पौधे फिर बढ़ने लग जाते हैं।
हम्म।
बहुत सुंदर। तो सदाबहार भी इसमें आपने लगा दिया।
हाँ।
सदाबहार भी देखिए चलने लगे हैं और मुझे लग रहा है इसमें फूल भी आ जाएंगे बहुत जल्दी।
फूल आ जाएंगे अभी।
ये पोर्चुलेका भी किसी गमले में है ये?
हाँ ये छोटा सा गमले में है।
ठीक। और इधर आगे की ओर थोड़ा सा बढ़ते हैं, ये कौन सा फूल है?
ये ये पौधे रात, इसका नाम रात की रानी है। इसमें फूल ज़्यादातर रात में ही खिलते हैं। बहुत अच्छी खुशबू आती है।
और इधर मुझे दिखाई दे रहा है ये मरुआ तुलसी कहते हैं इसको।
ये तुलसी का हाँ ये
ये इसकी भी काफ़ी खुशबूदार होती है ये। और
बहुत खुशबू, हाथ लगा तो दूर दूर फैल जाता है खुशबू।
और ये एक मेडिसिनल प्लांट भी है, खांसी वगैरह में भी काम आता है काफ़ी। और जहाँ भी देखो आपने गुड़हल काफ़ी ज़्यादा लगा रखे हैं, क्लांचो है और यूफोर्बिया मिली भी आपने बहुत सारे पौधे लगा रखे हैं। तो मेरे ख्याल से जो भी पौधे बढ़ जाते हैं उसकी कटिंग ले ले करके आप लगाते रहते हैं।
हाँ कटिंग से लगाते हैं। लगा दिए दो चार उसमें, अब एक था पहले।
और ये डबल चांदनी होगा ये पौधा है,
हाँ हाँ डबल चांदनी का है।
तो ये पूरे गर्मियों भर में भी इसमें फूल ऐसे ही खिलते रहते हैं
अब इसमें खिलते तो है, अब हमारे इसमें अभी फूल ज़्यादा आने लगे बारिश में, पहले बिल्कुल नहीं थे।
बारिश में। गर्मियों में थोड़ा कई बार होता है कि मौसम जब बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है और पौधों की जो खुराक है वो ठीक तरह से नहीं मिल पाती, तो ऐसे में फूल फिर थोड़े कम होते हैं।
नहीं मिलता।
तो इनमें जो है केले के छिलके का लिक्विड फर्टिलाइज़र वगैरह आप देते हैं?
हाँ वो भिगो के रखते हैं, अब पानी डालते उसमें बस।
केले के छिलके का लिक्विड फर्टिलाइज़र और सब्जियों के छिलके का जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है तो इसको अगर डालते रहेंगे तो फूल भी कंटिन्यूस इसमें आते रहेंगे।
छिलके का हाँ। हाँ वही डालते हैं। वही डाल रहे हैं अब।
और नीचे मुझे ये रेन लिली लग रहा है तो हाल ही में लगाया क्या इसको?
हाँ। हाँ अभी लगाया।
ठीक। और ये भी जो है गुड़हल का ही पौधा है। तो ये सब आपके कटिंग से है।
हाँ ये सब कटिंग से ही है हमारे।
और ये भी मेरे ख्याल से मुझे तो पुराना पौधा लग रहा है काफ़ी।
हाँ पुराना है ये।
और आपने जो है किनारे नीचे जो है कुछ फूल वूल इसमें जो सूख गए थे वो ड्रम के ऊपर ही रख दिया, तो ऐसे ही रहते हैं इसमें ये फूल, या इसको निकाल करके फिर आप जो है जो आपका लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाने का डस्टबिन है तो उसमें डालते हैं उसको।
हाँ उसमें डाल देते हैं। कभी कभी रहते हैं उसमें सूख जाते हैं।
और फूल वगैरह के पंखुड़ियाँ बहुत मतलब एक दो दिन में गल भी जाती है तो कोई दिक्कत नहीं है, ये चीज़ रहे।
हाँ कोई दिक्कत नहीं उसमें डाल देते हैं।
लेकिन जैसे कीड़े लगे हुए पत्ते वगैरह वो सब नहीं डालते हैं तो भी अच्छा रहता है, क्योंकि उसको सड़ने में थोड़ा टाइम लगता है। बाकी इसमें तो बहुत ज़्यादा आपकी कलियाँ आ रही है इस कनेर में।
हाँ अब फूल खिलेंगे अभी दो चार खिला है।
मुझे लगता है कि हफ्ते भर बाद इसमें जो है बहुत ज़्यादा फूल हमें देखने को मिलेगा और बहुत ज़्यादा ब्रांचेस इसमें आ गए हैं आपके इस पौधे में।
बहुत ज़्यादा फूल आएँगे हाँ।
ये भी आपका गुड़हल है,
हाँ ये लाल वाला है एकदम।
रक्त जवा जिसको कहते हैं।
हाँ रक्त जवा कहते हैं इसको।
ठीक ठीक, काफ़ी सुंदर लग रहा है। और इस समय तो सब हरे भरे पत्ते मेरे ख्याल से बारिश के बाद बिल्कुल हरे हो गए हैं पत्ते।
बारिश के बाद एकदम देखने लायक हो गया।
और किनारे ये भी जो है कनेर का और एक पौधा है पिंक कलर में।
हाँ।
ये कितना पहले आपने लगाया था?
ये दो साल हो गया दो साल से ज़्यादा कुछ।
इसमें कभी कोई कीड़े वगैरह आपने देखा है इस पौधे में?
नहीं इसमें कभी कीड़ा नहीं लगता ये अच्छा है। फूल हाँ कुछ दिन फूल नहीं रहते उसके बाद हर टाइम रहते फूल।
कभी कोई कीड़ा ही नहीं लगता, मतलब पूरे साल भर लगातार इसमें फूल मिलते हैं और किसी खास देखभाल की भी ज़रूरत नहीं है,
साल भर हाँ फूल मिलते हैं। ज़रूरत नहीं खाली पानी डाल दो।
खाली पानी ही डालते रहते हैं।
हाँ।
लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि गमले में जो पौधे हैं तो कुछ ना कुछ लिक्विड फर्टिलाइज़र हमें बीच बीच में डालते रहना चाहिए, क्योंकि मिट्टी बहुत कम होती है गमले में और एनर्जी सीमित मात्रा में पौधों को मिल पाती है।
हाँ।
और मेरे ख्याल से ये जो गुड़हल है तो इस वैरायटी के गुड़हल में सबसे ज़्यादा फूल आते होंगे।
हाँ फूल ज़्यादा आते हैं गमले भी बड़े हैं इसमें मिट्टी ज़्यादा है इसमें इसलिए फूल ज़्यादा आता है।
ठीक, एक बार में ही आपने आप जब पौधे थोड़े से बड़े हो गए तो आपने बड़े pot में रिपोर्ट कर दिया।
हाँ छोटे में से बड़े में लगाया।
तो
तो ब्रांच भी देखिए कितने सारे, तो इसको क्या वही कटिंग कर करके आपने ब्रांच बनाए हैं इतने सारे?
हाँ, इसमें जब छटाई करते हैं तो उसके कटिंग पन्नी में लगाते हैं। फिर हाँ।
और इसी पौधे से भी जो है बहुत सारे जो ब्रांचेज है और निकल आते हैं।
हाँ।
बहुत सुंदर। और इसमें भी कुछ सदाबहार के पौधे नज़र आ रहे हैं और गुलदाउदी के पौधे भी हैं।
हाँ।
तो ये सब तो मेरे ख्याल से अपने आप निकलते रहते होंगे इसी pot में।
हाँ, ये अपने आप निकलते रहते इसके बीज हम निकालते नहीं ना इसलिए।
जैसे एक बार का पौधा रह गया तो पौधा जब ख़त्म हो जाता है तो नीचे से दोबारा से नए पौधे निकल आते होंगे।
हाँ।
तो इस तरीके से हमेशा ये फूल रहता है।
हाँ, जब इसका फूल कम हो जाए इसके वो टहनी पूरे काट देते हैं फिर उसको उसी में से आ जाता है।
ठीक। और यहाँ पर ये और एक मुझे लग रहा है डबल चांदनी का है ये।
हाँ, ये गर्मी में एकदम सूख गया था, मैंने सोचा था इसको फेंकेंगे।
नहीं, ऐसा नहीं है, पौधे
तो ये फिर फिर से अच्छा हो गया।
कई बार हमें लगता है कि पानी की कमी से पत्ते वगैरह बिल्कुल सूख जाते हैं, लेकिन जो ब्रांचेज है उसमें नमी बनी रहती है।
हाँ, पानी की कमी से हुआ था।
अच्छा, इसी बाल्टी में क्या आप लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाती हैं?
हाँ।
तो क्या-क्या इसमें डालना होता है?
इसके इसमें प्याज के छिलके और सब्जियाँ जो आलू के छिलके होते हैं वो सब डाल देते इसमें।
मतलब कोई भी सब्जी वगैरह हो उनके छिलके को आप इसके अंदर डाल रही हैं।
हाँ। डाल रहे हैं तो फिर ये सड़ जाते हैं जब पानी फिर डालते हैं पौधे में।
ठीक, फिर भी मैं कहूँगा कि प्याज, लहसुन और नींबू वर्गीय जो छिलके हैं इनके लिए अलग आप बनाएंगे टब तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि ये एंटी फंगल होते हैं और जो सब्जियों की सड़ने की प्रक्रिया है उसको वो कम कर देते हैं। तो बाकी छिलके आप एक तरफ रखिए और इनको थोड़ा सा अलग टब में कीजिए। अच्छा दीदी, यहाँ पर क्या आपने कटिंग वगैरह से ये तैयार करने के लिए रखा है क्या?
हाँ, इसमें कटिंग लगाया है।
इस समय जो बरसात का सीज़न चल रहा है तो सभी पौधे इस समय लगभग कटिंग से हम सब लोग लगा सकते हैं।
हाँ, इस कटिंग से सब लगाएंगे तो इसमें जल्दी जल्दी पौधे हो जाएंगे, फूल भी ज़्यादा जल्दी खिलने लगेंगे।
और कटिंग को लगा करके बिल्कुल हिलाए डुलाए ना, मैं तो यही कहूँगा, और थोड़ा सा शेड में रखने की कोशिश करें।
हाँ।
तो दीदी, आपने हमसे इतनी देर तक बातचीत की और garden को भी हमने देखा, और इन सबको दिखाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी धन्यवाद, दोबारा हमारे घर में आने आए, हमारे पौधों को लाइक किया।